Hello friends, this is aradhyapiyali और आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सिंपल और basic animation के बारे में बताने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप सिंपल और बेसिक एनिमेशंस कर सकते हैं इन OpenShot. सबसे पहले मैं कुछ फाइल्स को इंपोर्ट कर लेती हूँ। मैंने यहाँ दो बैकग्राउंड और एक फोरग्राउंड पिक को इंपोर्ट कर लिया है। आइए उन्हें टाइमलाइन पे ले आते हैं। मैं यहाँ पे दो ट्रैक्स का यूज़ कर रही हूँ, ट्रैक वन एंड ट्रैक टू। मैं लोअर वाले ट्रैक्स में उन पिक्स को ला रही हूँ जो कि मैं बैकग्राउंड में रखने चाह रही हूँ। ये देखिए, और मैं इन पिक्स को थोड़ा ओवरलैप भी कर रही हूँ। ओवरलैप करने से ये देखिए यहाँ पे एक ट्रांजिशन आ गया है। इस ट्रांजिशन की वजह से जब एक पिक ख़त्म होगा और दूसरा पिक जब शुरू होगा तो वो बहुत ही स्मूथ और ग्रेसफुल तरीके से होगा। ये देखिए, मैं ऊपर वाले ट्रैक में मैं वो पिक लेके आई हूँ जो कि मैं फोरग्राउंड में रखना चाहती हूँ। ये एक मास्क का पिक है, पर इसमें एक ट्रांसपेरेंसी है जिससे हम बैकग्राउंड का जो पार्ट है उसको हम देख पा रहे हैं। आप चाहे तो बैकग्राउंड में कोई वीडियो को भी यूज़ कर सकते हैं। आइए हम अपना animation अब शुरू करते हैं। राइट क्लिक करें पिक पर और फिर एनिमेट में जाए। अब हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, start of the clip, end of the clip, entire clip. मान लीजिए मैं यहाँ पे स्टार्ट ऑफ द क्लिप कर रही हूँ। स्टार्ट ऑफ द क्लिप करते साथ ही ये देखिए मेरे पास जूम का भी ऑप्शन आ रहा है और स्लाइड का भी ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ मैं चूज़ कर रही हूँ एज टू सेंटर और फिर लेफ्ट टू सेंटर। फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ देख पाएँ पे दो छोटे छोटे डॉट्स आ गए हैं। इन छोटे ग्रीन डॉट्स का मतलब ये है कि यहाँ पे कुछ अलग होने वाला है। इस क्लिप का, इस पोर्शन का जो प्रॉपर्टीज़ है वो अब चेंज हो गया है। अगर मैं आपको ये क्लिप प्ले करके दिखाऊं तो ये देखिए, ये जो मास्क है वो फ्रॉम लेफ्ट साइड से आया और बीच में आके ये देखिए सेंटर में आके सेटल हो गया है। राइट क्लिक करें, फिर से जाए एनिमेट पर, फिर एंड ऑफ द क्लिप, फिर सेंटर टू एज।
आप इनमें से कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। मैं चूज़ कर रही हूँ सेंटर टू बॉटम। ये देखिए at the end of the clip यहाँ पे दो ग्रीन डॉट्स आ गए हैं। आइए इस क्लिप को एक बार दोबारा से प्ले करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने देखा हमने बिना कोई मेहनत किए हुए हमने एक animation डाल दिया है at the starting of the clip और at the end of the clip. अगर हमें इस animation को रिमूव करना है तो हम क्लिक करेंगे क्लिप पर, एनिमेट एंड नो animation. अब यहाँ पे इस क्लिप में कोई animation नहीं है। फ्रेंड्स, अब हम हमारे पास एक मास्क है जो कि विदाउट एनी animation है। अब हम फिर राइट क्लिक करेंगे, एनिमेट में जाएंगे, एंटायर क्लिप में जाएंगे और चूज़ करेंगे रैंडम। अब एक रैंडम animation इस पूरे क्लिप पे अप्लाई हो गया है। कभी-कभी जो रैंडम एनिमेशंस होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। ये देखिए, ये रैंडम animation की वजह से हमारा मास्क डायगोनली आया और सेंटर में आके सेटल हो गया है। नॉट बैड है ना, अच्छा लग रहा है। फ्रेंड्स, अभी मैं आपको जो animation दिखाने जा रही हूँ उसके लिए आपका जो कर्सर है वो at the starting of the clip होना चाहिए। तो मैं इस कर्सर को at the starting of the clip ले आती हूँ। उसके बाद आप राइट क्लिक करें और फिर जाए ट्रांसफॉर्म में। फ्रेंड्स, मुझे पता नहीं आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं, यहाँ पे छोटे-छोटे ब्लू डॉट्स आ गए हैं। इन ब्लू डॉट्स की वजह से मैं इस क्लिप को कहीं पर भी इस तरीके से ड्रैग करके मूव कर सकती हूँ। पहले मैं इस क्लिप को थोड़ा छोटा कर लेती हूँ। मान लीजिए मैं क्लिप को अब टॉप राइट पे रख रही हूँ इस तरीके से, थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं। इस तरीके से हम टॉप राइट पे रख रहे हैं और हम चाहते हैं कि ये क्लिप अब बॉटम राइट पे आ जाए। हम अपने कर्सर को उस जगह पे लेके जाते हैं जहाँ पे हमें ये क्लिप बॉटम राइट पे चाहिए और ड्रैग करते हुए ये क्लिप यहाँ लेके आते हैं इस तरीके से। अगर हम चाहें तो हमारे क्लिप का साइज़ भी हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए प्ले करने पर ये इस तरीके से आया। ऐसा लग रहा है जैसे OpenShot को पहले से ही पता है कि उसको कहाँ से कहाँ जाना है। अभी मैं ये क्लिप यहाँ से रिमूव कर रही हूँ। मैं ये क्लिप दोबारा यहाँ लेके आ रही हूँ। राइट क्लिक करें, ट्रांसफॉर्म में जाएं, शेप को छो-, शेप को थोड़ा छोटा करें। अब मैं कोशिश कर रही हूँ कि मेरा मास्क रैंडमली इधर उधर मूव करे।
आइए देखते हैं ये हुआ है कि नहीं। ये देखिए, मेरा मार्क्स रैंडमली इधर उधर मूव कर रहा है। ऐसा लग रहा है कि ये पूरे वीडियो पर फ्लाई कर रहा है। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप सिंपल और बेसिक एनिमेशंस कर सकते हैं in OpenShot. Friends, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक स्टे हेल्दी एंड सेफ।